हेलो फ्रेंड्स, मैं कुमकुम स्वागत करती हूँ आप सबका Ruchi Bhoj चैनल पर। आज घर में बनाऊँगी मैं singhade ki sabji, यानी कि panifal ki sabji. तो सबसे पहले इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इसे मैंने कुकर में ले लिया है और इसमें आधा कप पानी डालकर एक सीटी से ज़्यादा मत लगाइएगा, नहीं तो ज़्यादा पक जाएगा सिंघाड़ा। और सीटी निकलने के बाद देखिए मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं इसके छिलके निकाल दूँगी और छिलका निकालने के बाद मैंने एक पैन ले लिया है। अब पैन को गर्म करेंगे और उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, यानी कि एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें तेल ऐड किया है। और तेल जैसी गर्म हो जाए तो ये सिंघाड़े के देखिए मैंने छिलके निकाल लिए हैं। अब मैं इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है क्योंकि हमने इसे पहले से ही बॉईल किया है। तो उलट पलट कर इसे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसी तरह से बनाइएगा तो सब्ज़ी आपकी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो इसे हमें उलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लेना है, दोनों तरफ अच्छे से फ्राई जब हो जाए, यानी कि इसका कलर चेंज हो जाए, तो इसे हमें प्लेट में निकाल लेना है। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। आप चाहें तो इसे छोटा छोटा काट कर भी बना सकते हैं, मैंने नहीं काटा है, लेकिन आप चाहें तो कटिंग करके भी बना सकते हैं। अब इसी पैन में मैं तेल लूँगी, लगभग तीन बड़े चम्मच तेल लूँगी और तेल को थोड़ा सा गर्म होने दूँगी। और जैसे तेल गर्म होगा मैं इसमें आधा चम्मच जीरा ले लूँगी और आधा चम्मच राई ले लूँगी, यानी कि सरसों के बीज। सबको अच्छे से तड़कने देंगे हम। और जब सब अच्छे से तड़क जाए तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा प्याज कटिंग करके रख लिया है, आप देख सकते हैं। अब मैं इसे कढ़ाई में डाल दूंगी और इसे भी अच्छे से फ्राई होने दूंगी। इसके साथ मैंने दो हरी मिर्च भी कट कर लिया था, तो दो हरी मिर्च और एक प्याज को इस तरह से काट कर डालकर भून लेंगे। और जैसे ये थोड़ा सा भून जाए तो एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इसे भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी मैं। और रोज़ नई रेसिपी सीखने के लिए आपको पता है ना, प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो की नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो प्याज, अदरक, लहसुन सब अच्छे से फ्राई हो चुका है, आप देख सकते हैं सबका कलर चेंज हो गया है। तो अब मैं इसमें एक टमाटर पीस कर डाल दी हूँ। इसमें मैंने एक लाल मिर्च भी पीसा था, उसे भी मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहें तो इसे कटिंग करके भी टमाटर डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से डालिएगा तो सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अब मसालों में मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है। अब एक छोटा चम्मच मैंने इसमें काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, इससे भी कलर बहुत ही अच्छा आता है सब्जी में। अब सब मसालों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैंने आधा कटोरी हरे मटर ऐड कर लिया है, इसे भी थोड़ा सा भून लूँगी।
हरी मटर यहाँ पर डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिएगा या फिर आपके पास नहीं है तो मत डालिएगा, सिर्फ सिंघाड़े की भी सब्ज़ी आप बना सकते हैं। तो हरी मटर डालने पर और ही टेस्टी बनती है, इसलिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है। सबको भूनने के बाद देखिए जो सिंघाड़े मैंने भून के रखे थे उसे भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और सब जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें टेस्ट के अनुसार मैं नमक ऐड कर लूँगी। अब नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर कितना अच्छा आया है। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी। आप इसे चाहें तो इस तरह से सूखा भी खा सकते हैं, क्योंकि सिंघाड़ा हमने बॉईल करके बनाया है तो ऐसे भी पका हुआ है। अगर आप ग्रेवी चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए, जैसे मैंने ऐड किया है। तो पानी ऐड करने के बाद इसमें मैंने एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड कर दिया है। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक कर लगभग तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। तीन से चार मिनट जब हो जाएगा तो इसे खोल कर देखिएगा, आपकी सब्जी बिल्कुल रेडी है। सब्जी की खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सब्जी बनी है, देखने से ही बहुत ही अच्छी लग रही है। अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया के पत्तों को ऐड कर ले रही हूँ, इससे और भी इसकी खूबसूरती बढ़ जाएगी और इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा। चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बनी है। Thank you for watching.